दोस्तों, खेल कोई सा भी हो, उसमें प्रेजेंस ऑफ माइंड का होना बेहद ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ तक कि अगर हम cricket जैसे सेंसिटिव गेम की बात करें तो इसमें तो हर एक छोटे-छोटे बारीक मोमेंट में भी 100% आईक्यू लेवल का होना बहुत जरूरी है। लेकिन कई बार cricket के ग्राउंड पर हमें इन क्रिकेटर्स का बिल्कुल जीरो आईक्यू लेवल देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको cricket के ऐसे ही कुछ क्रेजी मोमेंट्स को दिखाने वाले हैं जिन्हें शायद आप कभी नहीं भूल पाएंगे। नंबर 10, इस मैच में अजहर अली इस कदर अजीबोगरीब ढंग से रन आउट हुए कि उन्हें खुद पर शर्म आ गई कि ये क्या हो गया। दरअसल मैच के दौरान अजहर एक बॉल को मिड विकेट की ओर खाली जगह पर खेल देते हैं, जिससे बॉल बाउंड्री लाइन की तरफ आराम से जा रही थी। अजहर अली को भरोसा था कि बॉल बाउंड्री के बाहर चली जाएगी और 4 रन हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। गेंद बाउंड्री लाइन से कुछ इंच पहले ही रुक गई। इसी बीच अजहर मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से रन को पूरा नहीं करते एंड क्रीज छोड़कर नॉन स्ट्राइकर बैट्समैन से बातचीत करने लगते हैं। तभी मिचेल स्टार्क बॉल को बाउंड्री की तरफ से कीपर एंड पर थ्रो करते हैं एंड कीपर भी मौका रहते अजहर अली को रन आउट कर देते हैं।
Has gone through the slips. Got a bad bounce in the end. May go and hit the fence. Does it have the legs? No, it stops. Oh, they're thinking that it's... Yeah! Oh, that's out. That is... Well, Australians have done a Labuschagne on...
Number 9, दोस्तों मिसबाह उल हक के इस कारनामे को देखकर ऐसा लगता है कि जैसे मिसबाह उल हक आउट होना चाहते हों। इस मोमेंट में मिसबाह उल हक अपने जीरो आईक्यू लेवल का यूज करते हैं। दरअसल एक टेस्ट मैच में पाकिस्तान की तरफ से बैटिंग कर रहे थे मिसबाह उल हक एंड तभी एक बॉल पर शॉट खेलने के बाद रन लेने के लिए भाग जाते हैं। यहाँ तो मिसबाह ने मुसीबत खुद ही मोड़ ले ली थी। जब थ्रो विकेट में हिट हुआ तभी अचानक से मिसबाह उल हक हवा में उछल दिए और खुद को रन आउट का शिकार बना लिया। यह run out one of the biggest funniest moment में भी गिना जाता है। नंबर 8, cricket के गेम में प्रेजेंस ऑफ माइंड की क्या अहमियत होती है कोई एम एस धोनी से सीखे। लेकिन कई बार कुछ खिलाड़ी बीच ग्राउंड पर अपने ही ख्यालों में खो जाते हैं। जैसे अब आप इस बांग्लादेशी फील्डर को देखिए जो स्लिप की दिशा में फील्डिंग के लिए तैनात था, लेकिन उसका दिमाग कहीं और ही था। इसी दौरान उसकी तरफ एक आसान सा कैच आता है, लेकिन जनाब तो कहीं और ही देख रहे थे। तभी अचानक से बॉल उनके सीने से जा टकराती है और तब जाकर इन्हें पता चलता है कि ये ग्राउंड पर फील्डिंग के लिए खड़े हैं। लेकिन अफसोस की तब तक बॉल हाथ से छूट चुकी होती है और एक आसान सा कैच ड्रॉप हो जाता है।
It's hit quite hard. And look at him turn. He's turning and he's looking toward.
Number 7, दोस्तों पाकिस्तानी फील्डर अक्सर अपनी मिस फील्डिंग के लिए जाने जाते हैं और ये सिलसिला आज से नहीं बल्कि कई सालों पहले से चल रहा है। तो चलिए अब हम आपको पाकिस्तानी प्लेयर्स के इन दो चहेते प्लेयर्स का जीरो आईक्यू लेवल वाला कैच ड्रॉप दिखाते हैं, जिसे देखने के बाद आप भी अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। दरअसल एक ओडीआई मैच के दौरान बैट्समैन एक शॉट को हवा में खेल देता है और कैच लेने के लिए फील्डर बॉल के नीचे खड़े थे, लेकिन जैसे ही बॉल नीचे आई दोनों ही खिलाड़ियों ने कैच को मिस कर दिया। वैसे आपका इस मोमेंट के बारे में क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
Going under it. And You believe it? Really, would you believe?
Number six दोस्तों कभी कभी अंडर प्रेशर और सिचुएशन के चलते खिलाड़ी वो कर बैठते हैं जिसकी उसे भी उम्मीद नहीं होती। ऐसा ही कुछ देखने को मिला जब ऑस्ट्रेलिया के जाने माने फास्ट बॉलर रिचर्डसन बॉलिंग कर रहे थे। दरअसल दोस्तों, एक डोमेस्टिक मैच के दौरान रिचर्डसन बैट्समैन को एक बॉल कराते हैं और बॉल बैट से लगने के बाद रिचर्डसन के हाथों में आ जाती है। अब जरा यहाँ देखिए, इस मोमेंट में रिचर्डसन चाहते तो आसानी से बैट्समैन को रन आउट कर सकते थे और वो बॉल लेकर विकेट के पास भी आ जाते हैं। यहाँ तक कि बैट्समैन भी हार मानकर पेविलियन को जाने लगता है, लेकिन तभी अचानक से रिचर्डसन को थ्रो मारने का शौक चढ़ जाता है एंड बिना किसी वजह के वो बॉल को स्टंप पर थ्रो कर देते हैं।
Oh, excellent delivery. Oh, there's, oh no, he's missed it. Oh, dear.
Number five वैसे तो Australian wicket keeper Alice Healy एक अच्छे विकेट कीपर मानी जाती है, लेकिन जरा यहाँ देखिए, यहाँ तो मानो एलिस हीली दिमाग को घर पर ही रखकर कीपिंग करने आई है। दरअसल एक मैच के दौरान बैटर बॉल को बीट कर जाती है और बॉल सीधा एलिस हीली के दस्तानों में चली जाती है। बैटर क्रीज से बहुत आगे होती है, हालाँकि एलिस हीली स्टंपिंग भी कर देती है, लेकिन स्टंपिंग के वक्त वो अपना ज़ीरो आईक्यू लेवल यूज करती है। दोस्तों आप इस क्लिप में देख सकते हैं कि बॉल हीली के दूसरे ग्लव्स में होती है, लेकिन वो स्टंपिंग उस वाले हाथ से करती है जिसमें कुछ भी नहीं होता।
Everything's off the ground. Hang on. Oh, wrong hand.
Number four दोस्तों अब जरा इस मोमेंट को देखिए, जहां वीरेंद्र सहवाग अपने ही ख्यालों में खोए रहने की वजह से रन आउट का शिकार हो जाते हैं। ये मौका है श्रीलंका और इंडिया के दरमियान चल रहे एक ओडीआई मैच का, जहां घातक गेंदबाज लसित मलिंगा की एक बॉल पर वीरेंद्र सहवाग एक रन लेने के लिए शॉट खेलते हैं और रन लेने के लिए चल पड़ते हैं, लेकिन गैर हाजिरी दिमाग की वजह से वो सेटिस्फाइड हो जाते हैं कि वो आसानी से चलते हुए भी क्रीज तक पहुंच जाएंगे, लेकिन वहीं प्रेजेंस ऑफ माइंड की वजह से कुमार संगकारा ने मौका तकते ही सहवाग को रन आउट कर दिया। दोस्तों अब आप इस क्लिप को खुद ही देख लीजिए, जिससे आपको पता चल जाएगा कि क्रिकेट ग्राउंड पर हाजिर दिमाग का होना कितना इंपॉर्टेंट है।
But he's just inviting it. Just take a look at that. He couldn't be bothered.
Number three दोस्तों आप जरा यहाँ देखिए, जिसमें श्रीलंकाई बॉलर ओवर एक्साइटेड होकर क्रिकेट के बेसिक रूल भी भूल जाता है और जज्बात में आकर गलत हाथ से विकेट को उखाड़ देता है। दरअसल ये मोमेंट है ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका के दरमियान चल रहे एक मैच का, जिसमें बॉल बैट्समैन के बैट से लगकर सीधे स्टंप पर जा लगती है, जिससे कि गिल्लियां भी बिखर जाती है। नॉन स्ट्राइकर बैट्समैन भी रन लेने के चक्कर में क्रीज से बहुत आगे निकल जाता है, लेकिन उसकी किस्मत भी शायद उस दिन उसी के साथ थी, क्योंकि बॉलर बॉल को दूसरे हाथ में लेकर अपने दूसरे हाथ से स्टंप को उखाड़ देता है और आउट करने की अपील करने लगता है और इस मोमेंट को one of the craziest moment में से एक माना जाता है। नंबर टू दोस्तों अब जरा पाकिस्तान के टॉप क्लास बैट्समैन बाबर आजम का ये पागलपन देखिए, जहां बाबर आजम विकेट कीपर के ग्लव्स पहनकर ही फील्डिंग करने लग जाते हैं, यहां तक कि ग्लव्स पहनकर बॉल को पिक भी कर लेते हैं। दरअसल उस वक्त मोहम्मद रिजवान अपने एक ग्लव्स को उतारकर बॉल उठाने चले जाते हैं, तभी अचानक से बाबर आजम का मन ग्लव्स पहनने का होता है।
और वो ग्लव्स पहनकर फील्डिंग करने लग जाते हैं। हालांकि इसके बाद अंपायर पाकिस्तान टीम के ऊपर कुछ रनों का जुर्माना भी लगाते हैं, लेकिन शायद उस दिन बाबर आजम की किस्मत अच्छी थी कि उन्हें उन रनों का खामियाजा नहीं भुगतना पड़ा और बड़े मार्जिन से उस मैच को जीत लिया, नहीं तो इन कुछ रनों की पेनल्टी बाबर आजम को बहुत महंगी पड़ती। Number one, by the way friends, women cricket match में हमें ऐसे कई मोमेंट देखने को मिल जाते हैं जहां हमें इन क्रिकेटर्स का जीरो आईक्यू लेवल देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अब आप इस मोमेंट को देखिए जहां इस मोमेंट खिलाड़ी ने तो हद ही कर दी और साबित कर दिया कि उनके पास दिमाग की बहुत ज्यादा कमी है। दरअसल एक मैच के दौरान फील्डर बॉलर एंड पर थ्रो फेंकती है जहां बैटर क्रीज से बहुत ज्यादा दूर होती है। इस थ्रो को ये खिलाड़ी कलेक्ट कर लेती है, लेकिन इस वक्त इनका दिमाग शायद कहीं और ही घूम रहा था और ये बॉल को स्टंप पर थ्रो करने की बजाय कीपर एंड पर फेंक देती है, जिससे कि किसी भी एंड पर बैटर रन आउट नहीं होती। बाय the way दोस्तों, आपको इन टॉप टेन मोमेंट्स में कौन सा मोमेंट सबसे ज्यादा पसंद आया हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसी के साथ उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी, इसलिए वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अगर आप भी हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।